दोस्तों, अगर आप भी dream 11 एप्लिकेशन का यूज करके अपनी टीम बनाकर लाखों करोड़ों रुपए कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आपको dream 11 एप्लिकेशन का यूज करना है। क्योंकि दोस्तों मुझे याद है कि कुछ टाइम पहले ना बहुत सारे विनर हमारे जो स्टेट है उत्तराखंड, यहाँ से बहुत सारे विनर निकल चुके हैं जिन्होंने एक करोड़ रुपए यहाँ पर जीते हैं dream 11 एप्लिकेशन में। और हमारे जो डिस्ट्रिक्ट है ना, हमारा जो जिला है, वहां पर भी एक पर्सन है धीरेन्द्र रावत जी, उन्होंने भी भाई कुछ टाइम पहले ही एक करोड़ रुपए जीते हैं। तो कैसे आपको dream 11 में टीम बनानी है, कैसे आपको जीतना है, क्या-क्या आपको प्लानिंग करनी चाहिए ताकि आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा रहे, तो इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है, ज़्यादा लंबी हो सकती है, लेकिन आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन पूरी मिलेगी, आपको कोई भी कंफ्यूजन यहां पर नहीं रहेगा। दोस्तों dream 11 एप्लिकेशन का यूज करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें बता दूं। सबसे पहली चीज कि dream 11 इंडिया में लीगल एप्लिकेशन है और ये गूगल प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है। साथ ही साथ में दोस्तों मैं आपको कुछ चीजें बता दूं कि हमारे देश में जो भी स्टेट है उनमें से कुछ स्टेट ऐसे हैं, कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर जो है फिलहाल dream 11 बैन है, वहां पर आप इसका यूज नहीं कर पाएंगे। जैसे उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया और असम हो गया, इन राज्यों में फिलहाल जो है ये बैन है। लेकिन इसके अलावा अगर आप अदर स्टेट में रहते हैं, किसी और राज्य में रहते हैं, तो आप आसानी से dream 11 में मैच खेलकर पैसे जीत पाएंगे। एक बात दोस्तों मैं और आपको क्लियर कर दूं कि यहां पर ना आपको इस एप्लीकेशन की आदत भी लग सकती है। बहुत सारे लोग होते हैं जिनको लत लग जाती है game खेलने की, और साथ ही साथ में यहाँ पर आपका आर्थिक जोखिम भी शामिल है, यानी कि आप हार भी सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आपको जीतना ही जीतना है, तो हार जीत यहाँ पर चलती रहती है, लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो चलिए अब जानते हैं कि कैसे आपको dream 11 एप्लिकेशन पर अकाउंट बनाना है, कैसे टीम बनानी है और कैसे पैसे जीतने हैं। सबसे पहले आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां पर मैं एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे यहां पर इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा और यहां पर एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेंगे। अब आप एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन करेंगे, इस तरीके से इंटरफेस आएगा, कुछ परमिशन के लिए कहेगा तो आप इसको अलाउ करते जाएंगे। यहाँ पर आपके सामने भाषा को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको अपनी भाषा को सेलेक्ट करना है, इंग्लिश, हिंदी, कन्नड़ा, तो जो भी आप भाषा रखना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे से कंटिन्यू। अब आपको यहाँ पर जो है लॉगिन करने के लिए कहा जाएगा, तो अगर आपका यहाँ पर पहले से अकाउंट बना हुआ है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जो है लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने अब तक यहाँ पर अकाउंट नहीं बनाया है तो आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा एंटर कोड। जैसे आप एंटर कोड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको सबसे पहले इनवाइट कोड हमारा एंटर कर लेना है। इनवाइट कोड की डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां पर देखकर इनवाइट कोड यहां पर एंटर कर लेंगे। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर को आप यहां पर एंटर करेंगे। उसके बाद यहां पर आपको एक बॉक्स नजर आएगा, इस बॉक्स को आप टिक कर लेंगे।
बेसिकली यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपकी एज 18 साल से ऊपर है, यानी कि ज़्यादा है, तो आप इस बॉक्स को टिक करेंगे और रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर कुछ परमिशन के लिए कहेगा तो आप इसको अलाउ करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना नाम को एंटर कर लेना है। उसके बाद सेम नेम पर क्लिक करेंगे। अब आपका dream 11 एप्लीकेशन पर अकाउंट बन चुका है। Dream 11 में आप अलग अलग टाइप्स के मैच खेल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर cricket match है, फुटबॉल मैच है, कबड्डी है, बास्केटबॉल है और ये बहुत सारे आपको यहाँ पर गेम्स मिल जाएंगे जिसको आप प्ले करके अपनी टीम बनाकर पैसे जीत पाएंगे। तो अभी जैसे हमें cricket match खेलना है तो हमने क्रिकेट को सेलेक्ट करके रखा हुआ है। उसके बाद आप आएंगे अपकमिंग मैचेस, तो जितने भी आने वाले मैचेस हैं वो सारे की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर नजर आएगी। आप जिस भी टीम के साथ मैच बनाना चाहते हैं, अपनी टीम बनाना चाहते हैं, आप उस टीम को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर बहुत सारी टीमें हैं तो किसी को भी मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों अभी ipl मैच चल रहे हैं तो मैं ipl मैच में मैच लगाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैंने जो है सेलेक्ट किया। अगर आपने मेरा रेफरल कोड यूज किया होगा तो जो पचास रुपए की यहाँ पर एंट्री फीस है वो मात्र आपको पाँच रुपये मिल रही है, यानी कि पैंतालीस रुपये का आपको डिस्काउंट मिल रहा है और पाँच रुपये लगाने पर आप पैंतालीस करोड़ रुपए तक जीत सकते हैं। यहाँ पर Dream11 की तरफ से अलग-अलग टाइप्स के यहाँ पर जो है ग्रुप बनाए गए हैं, यानी कि टीम बनाई गई है जिसमें आप जो है अलग-अलग राशि जीत सकते हैं। जैसे मान के चलिए ये पैंतालीस करोड़ की टीम है, इसमें मैं क्लिक करूंगा तो आप देखिएगा जो यहाँ पर फर्स्ट विनर रहेगा उसको डेढ़ करोड़ रुपए, एक करोड़ पचास लाख रुपए मिलेंगे। जो सेकंड विनर रहेगा उसको चालीस लाख, जो थर्ड विनर रहेगा उसको पंद्रह लाख। तो यहाँ पर सारी की सारी आपको डिटेल मिल जाएगी कि किस विनर को कितना पैसा मिलने वाला है। चलिए यहाँ पर बैक आते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारे टीम है, तो आप जिसमें भी लगाना चाहते हैं आप सेलेक्ट करेंगे। तो अभी हमें पैंतालीस करोड़ वाले कॉन्टेस्ट में लगाना है तो हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर हम करेंगे ज्वाइन। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट कराना होगा। तो वेरिफिकेशन आप अपना आधार नंबर से या फिर आप जो है अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड नंबर है या फिर आधार कार्ड है या फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, चाहे तो डायरेक्टली डिजी लॉकर से भी अपलोड कर पाएंगे। तो हमने अपने फ़ोन पर पहले से ही वोटर आईडी कार्ड की फोटो क्लिक करके रखी हुई है, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं वोटर आईडी। तो सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे। अगर आपकी फाइल पीडीएफ में है तो आप इसको पीडीएफ में भी अपलोड कर सकते हैं। तो अब फिलहाल हम यहाँ पर जो है अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारी वोटर आईडी कार्ड है, हम इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप ऊपर से इसको डन कर देंगे। अभी हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पर लोड हो रहा है तो आप थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अभी यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपके डॉक्यूमेंट का फ्रंट साइड का फोटो है वो अपलोड हो चुका है। अब आपको बैक साइड का फोटो अपलोड करना है तो दोबारा यहाँ पर अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे और दोबारा से सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को बैक साइड का, दोबारा डन कर देंगे। तो हमारा यहाँ पर डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब आप देखिएगा यहाँ पर आपको कैसे पॉइंट मिलते हैं। एक रन पे एक पॉइंट, एक विकेट पे पच्चीस पॉइंट, एक कैच पे आपको आठ पॉइंट मिलते हैं। तो आपको टीम सेलेक्ट करनी है। इसके अलावा मैं आपको और भी चीज़ों के पॉइंट्स बताऊंगा, जैसे कि कैच के कितने पॉइंट मिलते हैं, रन के कितने पॉइंट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है create team.
दोस्तों हमें जो है एक टीम यहाँ पर अपनी बनानी है। अब मान के चलिए कि दो टीम यहाँ पर खेलती है, तो एक टीम में होते हैं 11 प्लेयर, 11 खिलाड़ी, तो दोनों टीम का मिलाकर हो गया 11 दूनी 22 खिलाड़ी। तो 22 खिलाड़ियों में से हमें अपनी 11 खिलाड़ियों की एक टीम बनानी है, यानी कि दोनों साइड के प्लेयर हमें दोनों टीम के प्लेयर लेने हैं। तो यहाँ पर आपको देखेंगे विकेट कीपर है डब्ल्यू के, तो विकेट कीपर में आप कितने विकेट कीपर रखना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और याद रखिएगा जो भी आप टीम बनाते हैं ना, आपको सबसे पहले रिसर्च जरूर करनी है, ध्यान से आपको नॉलेज होना चाहिए, ध्यान से समझ के आपको टीम बनानी है। तो जैसे यहाँ पर बटलर है, समसन है, तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया दो, आप चाहे तो दो से ज़्यादा भी कर सकते हैं और एक भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपसे पूछेगा कि आप बैट्समैन कितना रखना चाहते हैं, तो आप बैट्समैन के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर आपको बहुत सारे बैट्समैन मिलेंगे, जो भी आपको लगता है आप उसको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ऑलराउंडर के ऊपर आपको आना है और यहाँ पर आप जो है ऑलराउंडर जो बैटिंग भी करते हैं और बॉलिंग भी करते हैं, आप किन किन को रखना चाहते हैं आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद बॉलर आप रखना चाहते हैं, बॉलिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे बॉलर आपको यहाँ पर नजर आएंगे, तो जिनको भी आपको टीम में लेना है आप इस तरीके से ले लेंगे। तो अभी हमने एक टीम अपनी बना ली है और कुल मिलाकर हमारा जो है इस तरीके से 11 मेंबर की हमारी टीम बन चुकी है। अगर आप अपनी टीम को प्रीव्यू करना चाहते हैं यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर जो भी हमने टीम बनाई थी वो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर 11 खिलाड़ियों की टीम बनाई है। तो चलिए हम इसको यहाँ से कट करेंगे और उसके बाद करेंगे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा कि आप कैप्टन किसको रखना चाहते हैं और वॉइस कैप्टन किसको रखना चाहते हैं। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप किसी को यहाँ पर कैप्टन बनाते हैं तो उसकी आपको दुगने पॉइंट मिलेंगे और अगर आप किसी को वॉइस कैप्टन बनाते हैं उप कप्तान तो उसके आपको जो है यहाँ पर डेढ़ गुना पॉइंट मिलेंगे। अब मान के चलिए यहाँ पर मैं बटलर को रखता हूँ, तो बटलर के मुझे अगर मान के चलो इन्होंने 100 पॉइंट अर्न किए तो मुझे इसके 200 पॉइंट मिलेंगे। और इसके अलावा वॉइस कैप्टन को किसको रखना है आपको, तो जिसको भी आप रखना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे। अगर यहाँ पर 100 पॉइंट अर्न करते हैं तो यहाँ पर मुझे 150 पॉइंट मिल जाएंगे, यानी कि 50 एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो आपको सोच समझकर अपना यहाँ पर जो है कैप्टन और वॉइस कैप्टन को चुनना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद सेव करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से परमिशन मांगेगा, आप इसको अलाउ कर देंगे। अब आपको बोला जाएगा पेमेंट करने के लिए, तो आप यहाँ पर जो है पेमेंट कर देंगे। तो यहाँ पर आपको कैशबैक के भी ऑफर मिलते हैं, जैसे अगर आप अमेजोन यूपीआई के थ्रू पेमेंट करते हैं तो आपको दस रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे अलग-अलग बैंक्स के आपको यहाँ पर ऑफर दिख जाएंगे। अगर आप ज़्यादा पैसे यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो है अमाउंट को एंटर कर देंगे। जैसे पचास रुपये मुझे लगाने हैं, मान के चलो कि पचास रुपये मुझे ऐड करने हैं, पाँच रुपये मेरा यहाँ पर मैच लगेगा, बाकी पैंतालीस रुपये मेरे वॉलेट में ऐड हो जाएंगे। तो उसके बाद हमें करना है ऐड। ऐड करने के बाद आप थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अब आपसे बोला जाएगा कि आप जो है किसके थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजोन पे। तो अभी हमें गूगल पे से पेमेंट करनी है, हम सेलेक्ट करते हैं गूगल पे। थोड़ा सा हम वेट करेंगे, इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो है पे पर क्लिक करना होगा, यस करना होगा, उसके बाद परमिशन को अलाउ करना होगा। थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अब आपको सबसे पहले अपना गूगल पे का यूपीआई पिन को एंटर करना है, जो भी आपका यूपीआई पिन है। तो चलिए हमने अपना यूपीआई पिन को एंटर कर लिया है। उसके बाद हम ओके करेंगे।
थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है, आपका पैसा जो है यहाँ पर ट्रांजैक्शन जो है सक्सेसफुल हो चुका है। अब आप थोड़ा वेट करेंगे, देखिएगा यहाँ पर हमने पचास रुपये यहाँ पर जो अपना ऐड किया था, पैंतालीस रुपये का हमें डिस्काउंट मिला हुआ है और पाँच रुपये हमने अभी मैच में लगाने हैं, तो ज्वाइन कंटेस्ट पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपको एक चीज़ यहाँ पर बताई जाएगी कि आपको यहाँ पर अपनी जीमेल आईडी को एंटर करना है, तो जो भी आपकी जीमेल आईडी है, गूगल आईडी है, उसको आप एंटर करेंगे और सबमिट कर देंगे। जीमेल आईडी अपडेट करने के बाद आप क्लिक करेंगे प्रोफाइल के ऊपर। अभी हमने पचास रुपये यहाँ पर ऐड किए थे, अभी हमारा वॉलेट बैलेंस पैंतालीस रुपये दिखा रहा है बिकॉज हमने पाँच रुपये का ही मैच लगाया है। तो अभी हम आएंगे माई मैचेस के ऊपर। जितने भी मैच आप खेलते हैं, टीम बनाते हैं, तो आपको यहाँ पर अपकमिंग में दिख जाता है। अगर आपको टीम को एडिट करना है तो आपको जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना होगा। और ध्यान रखना है आपको एक बात का कि ये मैच शुरू होगा साढ़े तीन बजे। और दोस्तों आपको एक बात ध्यान रखना है कि आपको साढ़े तीन बजे से पहले पहले दस पंद्रह मिनट पहले अपनी टीम को एक बार एडिट करना है। क्लिक करेंगे टीम के ऊपर, यहाँ पर जाएंगे माई टीम के ऊपर और यहाँ पर आपको पेन का निशान दिखेगा, क्लिक करेंगे और पेन के निशान पे क्लिक करके आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि कौन से प्लेयर खेल रहे हैं। लेकिन ये आपको चेक करना है 10 से 15 मिनट पहले जब मैच स्टार्ट होता है। जैसे ही साढ़े तीन बजे मैच स्टार्ट होगा तो मैं यहाँ पर तीन बजकर पंद्रह मिनट या बीस मिनट पर अपने मोबाइल फ़ोन पर एक अलार्म लगा दूंगा ताकि मेरे को ध्यान रहे कि यहाँ पर मैच है और मुझे अपने टीम को एडिट करना है। उसके बाद जो प्लेयर यहाँ पर नहीं खेलते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ आता है कि अनाउंस हो चुका है। इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखेगा कि अनाउंस हो चुका है और ये 10 से 15 मिनट पहले आपको अनाउंसमेंट वाले जो प्लेयर हैं उसी को सेलेक्ट करना है। अब मानकर चले कि कोई प्लेयर यहाँ पर खेल नहीं रहा है, उसको आप माइनस करके हटा सकते हैं और दूसरे प्लेयर को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे और जो भी आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन है दोबारा से चेक कर लेंगे और सेव कर देंगे। सेव करने के बाद दोस्तों आपकी टीम यहाँ पर लग जाएगी। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप मैच शुरू होने के बाद जो है अब आप अपने टीम को एडिट नहीं कर पाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जब दोस्तों यहाँ पर मैच खत्म हो जाता है तो उसके बाद आपको कैसे चेक करना है कि आपने कितना पैसा जीता है, तो आप माई मैचेस में जाएंगे और यहाँ पर जो कंप्लीटेड वाला कॉलम है इसमें आपको दिखेंगे कि जो भी आपने मैच कंप्लीट कर लिया है उसमें आपको कितना राशि मिली है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पच्चीस रुपये मुझे मिला है, यहाँ पर पच्चीस रुपये मिला है, फोर्टी नाइन रुपीज़ मिला है। और जिसमें आप हारते हैं उसमें यहाँ पर कोई भी पैसा यहाँ पर आपको नजर नहीं आता है। उसके बाद दोस्तों जो भी आप यहाँ पर अर्न करते हैं ना, आपको पता कैसे करना है कि आपने जो अर्न करी है उसको विड्रॉल कैसे करनी है बैंक अकाउंट में, उसके लिए आपको क्लिक करना है सबसे ऊपर प्रोफाइल के आइकन पर। उसके बाद आपको जाना है माई बैलेंस के ऊपर। अब यहाँ पर जितना भी आपका अकाउंट में बैलेंस रहेगा वॉलेट में आपको यहाँ पर नजर आएगा। अब आपको इसको निकालने के लिए वेरीफाई टू विड्रॉल पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, जीमेल आईडी आपको नजर आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर को वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे, अपना नाम, पैन नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर फोटो को क्लिक करना होगा पैन कार्ड की और सबमिट कर देंगे। उसी तरीके से बैंक अकाउंट को यहाँ पर वेरीफाई करेंगे और अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स को फिलअप करेंगे। उसके बाद ये पैसा आपके अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर हो जाएगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपको किस प्लेयर के कितने पॉइंट मिलते हैं तो आपको दोबारा प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है how to play. अब आप जो भी game यहाँ पर खेल रहे हैं उस game को आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे हमें अभी क्रिकेट game के बारे में जानना है, क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको फैंटेसी point system के ऊपर क्लिक करना होगा। अब आपको कितने पॉइंट यहाँ पर दिए जाते हैं, रन मारने पे एक पॉइंट, बाउंड्री मारने पे प्लस एक पॉइंट, सिक्स मारने पे प्लस दो पॉइंट। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से पूरे के पूरे point system मिल जाते हैं कि बॉलर के कितने पॉइंट मिलते हैं, फील्डिंग के कितने पॉइंट्स मिलते हैं और अदर पर्सन के कितने पॉइंट आपको मिलते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से dream 11 में टीम बनाकर पैसे कमा पाएंगे।